Ankita Lokhande का जीवन परिचय। भारत इंडस्ट्री दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री की लिस्ट में गिनी जाती है, लेकिन अगर बात की जाए फिर भारतीय टेलीविजन इंडस्ट्री की तो वह भी किसी से कम नहीं है। भारत में धारावाहिकों को देखने का शौक लोगों को लंबे समय से रहा है। कई बड़े बड़े फिल्म स्टारों ने टेलीविजन से ही अपने करियर की शुरुआत की है। फिल्म इंडस्ट्री की एक ऐसी ही अभिनेत्री है Ankita Lokhande. Ankita Lokhande कौन है? वैसे तो Ankita Lokhande एक लोकप्रिय अभिनेत्री हैं जिन्हें किसी परिचय की जरूरत नहीं है, लेकिन जो लोग Ankita Lokhande को Ankita Lokhande के नाम से परिचित नहीं है उन्हें बता दें कि Ankita Lokhande एक लोकप्रिय भारतीय टेलीविजन अभिनेत्री हैं जो कि कई बड़े बड़े धारावाहिकों के साथ फिल्म इंडस्ट्री और वेब सीरीज में भी काम कर चुकी हैं। अंकिता को मुख्य रूप से उनके डेब्यू सीरीज सीरियल पवित्र रिश्ता की वजह से जाना जाता है, जिसमें वह सुशांत सिंह राजपूत के साथ नजर आई थी। अभिनेत्री Ankita Lokhande का जन्म मध्य प्रदेश की राजधानी के रूप में जाना जाने वाला शहर इंदौर में एक मराठी परिवार में हुआ था। Ankita Lokhande के पिता का नाम श्रीकांत था, जो कि एक न्यूज़ रिपोर्टर थे, तो वहीं उनकी माता का नाम वंदना फंडिस था, जो जो कि एक अध्यापिका के रूप में कार्य करता थी। उनके दो भाई भी हैं जिनका नाम सूरज और अर्पण है, तो वहीं उनकी एक बहन भी है जिनका नाम ज्योति है। शिक्षा की बात की जाए तो इंटरनेट पर मौजूद जानकारी के अनुसार Ankita Lokhande ने अपनी स्कूलिंग और ग्रेजुएशन जन्मभूमि इंदौर से ही की थी। सूत्रों के अनुसार अंकिता ने एयर होस्टेस बनने की ट्रेनिंग लेते हुए इंदौर के फ्रैंकलिन इंस्टीट्यूट में भी एडमिशन लिया था। अंकिता को शुरुआत से ही एक्टिंग और डांसिंग का काफ़ी ज़्यादा शौक था। अंत में उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी करने के बाद उन्होंने अपने एक्टिंग करियर आगे बढ़ाने के लिए दो हज़ार पाँच में मुंबई जाने का फैसला लिया। दो हज़ार पाँच में Ankita Lokhande ने अपनी रुचि के अनुसार अभिनय के करियर को आगे बढ़ाने के लिए मुंबई आ, आ गई थी, लेकिन वहां उन्हें काफ़ी संघर्ष का सामना करना पड़ा था। साल दो हज़ार छह में अंकिता ने जी के एक शो आइडिया जी स्टार से आइडिया जी सिने स्टार में भाग लिया, जहां वह टॉप फाइव में तो जगह नहीं बना पाई, लेकिन उनकी शानदार डांसिंग स्किल ने उन्हें लोकप्रिय बना दिया, जिससे वह कई कलाकारों की नज़रों में छा गई। अंकिता पहले अभिनय की दुनिया में एन डी टी वी India के एक सीरीज बाली उम्र को सलाम से कदम रखने वाली थी, लेकिन वह शो आगे नहीं बढ़ पाया। इसके बाद Ankita Lokhande ने दो हज़ार नौ से एकता कपूर के शो पवित्र रिश्ता पवित्र रिश्ता से अपने अभिनय की शुरुआत की। धारावाहिक पवित्र रिश्ता में अंकिता के साथ अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत थे। यह धारावाहिक उस समय से उस समय के सबसे अधिक देखे जाने वाला धारावाहिक की लिस्ट में शामिल हुआ। एकता कपूर का यह धारावाहिक पवित्र रिश्ता दो साल दो हज़ार नौ से लेकर साल दो हज़ार चौदह तक चला और अंकिता लोखंडे की बेहतरीन एक्टिंग की वजह से उन्हें इस धारावाहिक से काफ़ी लोकप्रियता भी मिली। दो हज़ार ग्यारह में अंकिता लोखंडे ने सुशांत सिंह राजपूत के साथ झलक दिखला जा के चौथे सीजन में भी नजर आईं। इसी साल वह रियलिटी शो कॉमेडी सर्कस में भी नजर आईं। इसके अलावा साल दो हज़ार में अंकिता ने एक मिनी सीरीज एक थी नायक में भी काम किया था। अंकिता लोखंडे बॉलीवुड की उन अभिनेत्री में से एक है जिन्होंने टेलीविजन से अपने करियर की शुरुआत की और वर्तमान में फिल्मों में काम कर रही हैं। लोखंडे की शुरुआत संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावत से होने वाली थी, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को छोड़ दिया और कहा कि वह अभी फिल्मों के लिए तैयार नहीं है। इसके बाद खबरें आई कि अंकिता संजय दत्त के साथ फिल्म तोरबाज में नजर आएंगी, लेकिन खबरें झूठी निकली और वह उसी फिल्म में उस फिल्म में भी नजर नहीं आई। लेकिन आखिरकार अंकिता लोखंडे ने अपने बॉलीवुड की दबंग अभिनेत्री कंगना रनौत की फिल्म मणिकर्णिका से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की। इस फिल्म में उन्होंने झलकारी बाई का किरदार निभाया था। अंकिता लोखंडे की पहली फिल्म मणिकर्णिका दो हज़ार उन्नीस में गणतंत्र दिवस पर रिलीज हुई। काफ़ी अधिक बजट होने के बावजूद भी यह फिल्म कमर्शियल सफल सफलता के रूप में उभर और शानदार बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन करने में असफल रही। मणिकर्णिका फिल्म में अंकिता लोखंडे के अभिनय को ऑडियंस के द्वारा काफ़ी पसंद किया गया। इसके बाद अभिनेत्री दो हज़ार बीस में साजिद नाडियाडवाला की फिल्म बागी थ्री में भी नजर आए, जिसमें उन्होंने श्रद्धा कपूर की बहन और टाइगर श्रॉफ की भाभी का किरदार निभाया था। इस फिल्म में उनकी शा, उनकी शादी रितेश देशमुख की बड़ी बहन से हुई थी और इस फिल्म में भी उनके किरदार को काफी पसंद किया गया था। वेब सीरीज इस बात में कोई दो राय नहीं है कि अंकिता लोखंडे का धारावाहिक पवित्र रिश्ता जी एंटरटेनमेंट के लिए सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट में से एक, तो ऐसे में जी ने उन्हें एक बार फिर से बनाने का फैसला दिया और पवित्र रिश्ता टू पॉइंट ओ की शुरुआत की। यह एक वेब सीरीज शो रहा जो जी फाइव पर पंद्रह सितंबर से प्रीमियम हुआ था और लोगों ने इसे काफी पसंद भी किया। अगर अभिनेत्री अंकिता लोखंडे के व्यक्तिगत जीवन की बात की जाए तो दो हज़ार दस में उन्होंने अपने उस समय के को स्टार सुशांत सिंह राजपूत के साथ डेटिंग शुरू किया था और वह लंबे समय तक रिश्ते में भी रही। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत ने दो हज़ार ग्यारह में उन्हें रियलिटी शो झलक दिखला जा में सबके सामने प्रपोज भी किया था। दो हज़ार सोलह में एक इंटरव्यू के दौरान अंकिता और सुशांत सिंह राजपूत ने एक दूसरे से शादी करने की बात भी की थी, लेकिन उसी साल किसी कारणवश दोनों ने अपने अपने रास्ते बदल लिए और उनका ब्रेकअप हो गया। इसके बाद करीबन दो साल तक अंकिता लोखंडे अभिनय की दुनिया से दूर रहीं। साल दो हज़ार उन्नीस में अंकिता लोखंडे ने अपने रिलेशनशिप को अनाउंसमेंट की, जो लोकप्रिय व्यवसायी विकी जैन के साथ थी। अंकिता और विकी की सगाई हो चुकी से जुड़ी एक लोकप्रिय कंट्रोवर्सी यह है कि साल दो हज़ार तेरह में उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को थप्पड़ मार दिया था। खबर थी कि यशराज स्टूडियो में अभिनेत्री अंकिता ने सुशांत सिंह राजपूत को थप्पड़ मारा, जिसका कारण था कि उनकी अधिक ड्रिंक करना। Personality of the year two thousand twelve, Boro Plus Gold Award for Best for Actress in a Lead Role two thousand twelve, Star Gold Award for Best Actress in Drama Series for Ankita Lokhande की संपत्ति। अंकिता लोखंडे वर्तमान में देश की सब बड़ी टेलीविजन अभिनेत्री में से एक हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार करीब एक लाख रुपए हर एपिसोड के लिए लेती हैं। इसके अलावा अपनी लोकप्रियता के कारण वह फिल्मों के लिए अच्छा खासा पैसा लेती हैं। इंटरनेट पर मौजूद जानकारी के अनुसार अंकिता लोखंडे की संपत्ति करीब तीन मिलियन डॉलर अर्थात बीस करोड़ रुपए से अधिक।